हेलो दोस्तों, तो आज मैं आप लोग को ट्वेल्थ class के इंग्लिश बुक का चैप्टर Memoirs Of Chota Sahib का समरी बताने वाला हूँ, ठीक है। तो समरी को शुरू करने से पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा जो काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन रहती है। तो पहली बात तो ये कि ये जो छोटा साहेब मेंशनड है इस चैप्टर में, छोटा साहेब और कोई नहीं, राइटर खुद है, ठीक है, जॉन रॉन्ट्री, ठीक है। तो और दूसरी बात ये कि ये चैप्टर जो है थोड़ा सा अलग है बाकी सारे चैप्टर से, ये कोई स्टोरी नहीं है। तो जो जॉन रॉन्ट्री है ना, उन्होंने इस चैप्टर में आसाम के बारे में और स्पेशली जो गुवाहाटी शहर है वहाँ के बारे में और वहाँ की जो ब्रह्मपुत्र नदी है उसके बारे में कुछ डिटेल बातें बताई हैं, मतलब वहाँ के नेचुरल ब्यूटी के बारे में उन्होंने बताया है। यही स्पेशली इस चैप्टर का मतलब थीम कह सकते हैं आप, वो चीज़ है, ठीक है। तो अभी राइटर के बारे में जान लेते हैं क्योंकि वो चीज़ काफ़ी ज़रूरी है। देखिए जॉन रॉन्ट्री कौन थे, वो आसाम फॉरेस्ट के लास्ट ब्रिटिश सीनियर कंजर्वेटर थे, ठीक है। जब ब्रिटिश का राज चल रहा था ना, तो वो लास्ट थे कंजर्वेटर ऑफिसर। और जब वो मतलब आसाम में थे, वहाँ पे काम कर रहे थे, तब उन्होंने ये चीज़ मतलब देखी और लिखी ये चीज़, और वो इंडिपेंडेंस के थोड़ी टाइम बाद ही चले गए थे यहाँ से। तो ये जो चैप्टर है वो कहाँ से लिया गया है, उनका एक बुक है ए छोटा साहेब memoirs of a forest officer, ठीक है। तो वहाँ से ये लिया गया है चैप्टर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, आ, ये डिटेल क्लियर हो गया हमारा ये चीज़, मतलब इस चैप्टर के बारे में जो काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन रहती है। अभी देखते हैं हम समरी, ठीक है। देखिए समरी का जो बात है वो हमने डिवाइड किया है, ठीक है। हम पार्ट पार्ट में इसके इसके समरी को समझेंगे ताकि आपको भी अच्छे से समझ आए। देखिए पहला हम शुरू करेंगे यहाँ वी से लेकर यहाँ तक का समरी हम डिटेल में समझेंगे, कंपाउंड तक, ठीक है, यहाँ तक। उसके बाद बाकी पार्ट्स अभी। तो पहले हम यहाँ से देखते हैं। देखिए ये चैप्टर शुरू होता है कब, जब ऑथर जो है, मतलब जो जॉन रॉन्ट्री है, तो मैं ऑथर ही बुलाऊंगा उनको, ठीक है, ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। तो जो ऑथर है वो क्या करते हैं, वो इंडिया की वो टूर पे गए थे, कह सकते हैं आप, ठीक है। पूरे इंडिया का जर्नी करके जब वो गुवाहाटी लौट रहे थे तब ये चैप्टर शुरू होता है। वो बोलते हैं कि वो लौटे गुवाहाटी पे, जहाँ पे ब्रह्मपुत्र जो नदी है उसके पास ही उनका घर है, ठीक है। और अपने घर के बारे में यहाँ पे वो थोड़ा बहुत डिटेल बोलते हैं कि घर को जो है काफ़ी अच्छे से लाइम वॉश किया गया है और अर्थ ऑयल से भी पेंटेड है वो घर, ठीक है। और कार पोर्ट भी है उनके घर के पास, और वरांदा से जो है काफ़ी अच्छा उनको व्यू देखने को मिलता है ब्रह्मपुत्र नदी का। उसके बाद हिमालयस जो है उनका भी व्यू देखने को मिलता है। उसके बाद पीकॉक आइलैंड भी वो वहाँ से देख सकते हैं, और हिंदू टेम्पल भी, ठीक है, कुछ पेड़ों के पास से वहाँ पे देखने को मिलता है वो जो हिंदू टेम्पल है वो वहाँ से, ठीक है। उनके घर के बारे में तो ये हो गया। फिर वो डिस्कस करते हैं ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में और वहाँ के व्यू के। तो देखिए वो बोलते हैं जब ठंडा मौसम होता है ना तब क्या होता है। देखिए यहाँ पे जब ठंडा मौसम होता है तो पीकॉक आइलैंड और जो मेन ग्राउंड होता है ना, मतलब वैसे नॉर्मल ग्राउंड, उस जगह का डिस्टेंस काफ़ी कम हो जाता है। तो कम हो जाता है इन द सेंस वहाँ का पानी सूख जाता है, नदी का पानी। तो जब पानी सूखेगा तो ऑब्वियस सी बात है डिस्टेंस थोड़ा कम हो जाएगा। तो इसी बात से वो बोल रहे हैं कि डिस्टेंस कम हो जाता है, ठीक है। लेकिन जब हॉट वेदर होता है, यानी कि जब काफ़ी ज़्यादा फ्लड होते हैं, तो पानी ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। और ये वहाँ के लोग ये विश्वास करते थे कि जब ठंडा जब पड़ता था तो जो पानी मतलब कम हो जाता था ना, तो अगर वो पानी ख़त्म हो जाता तो शायद वहाँ पर ब्रिटिश राज जो है ख़त्म हो जाता। ये एक कह सकते हैं वहाँ के आदिवासियों का या फिर कुछ भी कह सकते हैं वहाँ का लोगों का बिलीफ था कि ऐसा होता है। फिर वो बोलते हैं कि मुझे पता नहीं जब इंडिपेंडेंस मिली इंडिया को तब क्या वो पानी पूरा सूख गया था या नहीं, क्योंकि मैं तो तब गुवाहाटी में नहीं था, ठीक है। तो ये चीज़ वो बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद बोलते हैं गुवाहाटी के बारे में ऑथर की गुवाहाटी जो है वो कह सकते हैं डोर है आसाम में आने का, ठीक है। वहीं से आपको आना पड़ता है, या फिर कुछ लोग कलकत्ता या फिर शिलोंग के बीच में से भी आते हैं, या फिर अलग कुछ डिस्ट्रिक्ट्स के से भी आते हैं, ठीक है, वहाँ पे कुछ और वैलीज से। उसके बाद कुछ कुछ जो विजिटर्स होते हैं वो एक रात रुकते हैं, कुछ देख के ही चले जाते हैं, ठीक है। तो एक जो विजिटर था उसके पास एक टाइगर लेके आया था वो, ठीक है, जो कि वहाँ के फ्लड में ही बह गया, ठीक है। ये आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, लेकिन यहीं पे यही लिखा है, ठीक है। एक टाइगर था वो वहाँ के फ्लड में बह गया था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कंपाउंड तक का समरी। तो अब देखते हैं द कामरूप डिस्ट्रिक्ट से लेकर यहाँ तक का समरी, ठीक है, प्रॉफिटेबल वन। तो यहाँ पे देखिए ऑथर क्या कहते हैं कि जो गुवाहाटी शहर था वो था कामरूप डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर, ठीक है। और जो ब्रह्मपुत्र रिवर था वो बीच में से फ्लो करता था गुवाहाटी के। तो जो उस रिवर का मतलब ब्रह्मपुत्र रिवर का जो नॉर्थ बैंक था वो काफ़ी डिफरेंट था, ठीक है। उसका कैरेक्टर बिल्कुल ही अलग था। क्यों देखिए कि वहाँ पे काफ़ी सारे फ्लैट्स थे, ठीक है, बड़े बड़े फ्लैट्स थे लोगों के, और एजलेस लैंड थी, ठीक है। और ऑब्वियसली आपने रिवर के पास तो देखा भी होगा, कई मतलब कोई भी रिवर हो जाए काफ़ी सारे सैंड्स होते थे यहाँ वहाँ पे, ठीक है, और बहुत बड़ा लैंड होता था वहाँ पे, ठीक है। और वहाँ पे हिमालय माउंटेन जो है उसका भी काफ़ी सारे हिल्स थे वहाँ पे, और काफ़ी स्ट्रेंज प्लेस लगता था ऑथर को। और एक और जो स्ट्रेंज चीज़ थी वो थी जब काफ़ी सारा काफ़ी ज़्यादा हॉट वेदर होता था, ठीक है, बहुत गर्मी जब होती थी तब सडनली पानी सूख जाता था रिवर का, और कभी तो मतलब पानी इतना नहीं होता था कि उनको खोदना पड़ता था, ठीक है, मिट्टी पानी पाने के लिए, ठीक है। तो जो पानी निकलता था खोदने के बाद उसको उनको प्रेसिपिटेट करना पड़ता था, क्लीन करना पड़ता था उस फिटकरी की मदद से, ठीक है। तो इतना आप समझ सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया होगा पानी, इतना मतलब ख़राब हो जाता था कंडीशन उस टाइम पे जब हॉट वेदर होता था। उसके बाद ऑथर बोलते हैं कि ये उस नॉर्थ बैंक में वाइल्ड फोल भी पाए जाते थे और पी फोल भी, ठीक है। तो वाइल्ड फोल एक तरीके का बर्ड है, ठीक है, असम में पाया जाता है। उसके बाद पी फोल आप समझ लीजिए पीकॉक, ठीक है, मयूर जो होता है वो चीज़। तो हाँ, वो भी ग्रास में थे, वहाँ पे दौड़ते रहते थे, वहाँ पे पाए जाते थे। उसके बाद मानस एक नेशनल पार्क है, ठीक है, आसाम में, वहाँ पे जो क्या है वन हॉर्न राइनो मिलता था, ठीक है, राइनो मिलता था। तो उसके बाद बोलते हैं ऑथर वहाँ का जो रिवर है मतलब ब्रह्मपुत्र रिवर में महासीर भी मिलता था। महासीर एक तरीके का मछली है, ठीक है। तो फिर बोलते हैं ऑथर जो बैंक था वो फेवरेट प्लेस था किसके लिए, गवर्नर्स क्रिसमस कैंप, ठीक है। तो उनके जो गवर्नर थे उनको काफ़ी पसंद था वहाँ पे क्रिसमस कैंप बनाना, ठीक है। तो जो बनाना होता है, जो काम होता है क्रिसमस कैंप बनाने का, वो पूरा काम ऑथर को ही करना पड़ता है, ठीक है। और ये काम जब वो करते थे तो काफ़ी बार उनको एक लेटर भी मिलता था कि thanks आपने इतना बड़ा काम किया, ठीक है। तो फिर बोलते हैं ऑथर देखिए ये जो जगह है मतलब ये नॉर्थ बैंक जो है वो असम चीतल एक तरीके का हिरन, ठीक है, उसका होम है, ठीक है। तो मतलब असम चीतल काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे पाया जाता है, ठीक है। और फिर ऑथर बोलते हैं कि मैं काफ़ी ज़्यादा डिलाइटफुल था कि मैंने एक बार एक स्लॉट बियर को देखा, ठीक है, एक भालू को देखा जो कि अपने बच्चे को पीठ में कैरी कर रही थी, ठीक है। तो उसके बाद देखिए एक स्टोरी आती है यहाँ पे, यहाँ पे देखिए <laughs> मिडिल ऑफ the oils, एक यूरोपियन इंसान और उसकी वाइफ ने क्या किया, एक बार एक जगह ख़रीदा, ठीक है, एक पीस ऑफ लैंड ख़रीदा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से, ठीक है। और वो वहाँ पे सिमुल पेड़ लगाना चाहते थे ताकि वो जो माचिस का जो फैक्ट्री होता है ना उसको दे सके और माचिस बना सके वो कंपनी, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे लगा दिया इलेक्ट्रिक फेंसिंग, ठीक है, ताकि हिरन जो है वो ना आ पाए, ठीक है। तो फिर क्या होता है, एक बार वो हिरन आ जाते हैं और उनको शौक लग जाता है, जिसकी वजह से काफ़ी सारे हिरन जो है वहाँ पे कह सकते हैं आप घायल हो जाते हैं। उसके बाद ऑथर ऑब्वियसली सैड होते हैं और वो उनको सारा जो ट्रीटमेंट करना पड़ता है उन हिरन को, उनका काम ऑथर खुद संभालते हैं। और फिर ऑथर को ये भी लगता है कि यार इन लोगों ने जो या खेत लगाया था शिमुल ट्रीज़ का वो किसी भी काम से फ़ायदेमंद नहीं रहा, ठीक है। तो ये था ये स्टोरी जो ऑथर ने बोली है यहाँ पे, ठीक है। तो हमने यहाँ तक अभी देख लिया, ठीक है। तो अब देखते हैं ड्यूरिंग द कोल्ड से लेकर यहाँ तक का समरी, ठीक है, बी इन्वेंटेड तक। तो देखिए यहाँ पे ऑथर क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे ऑथर बोलते हैं कि ठंडे के मौसम में काफ़ी डिलाइटफुल रहता है नॉर्थ बैंक ब्रह्मपुत्र का, ठीक है। लेकिन जब रेनी सीज़न होता है तो ये थोड़ा सा डेंजरस हो जाता है क्योंकि वहाँ पे मलेरिया का ख़तरा हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा मलेरिया के वो मच्छर हो जाते हैं वहाँ पे। तो वो बोलते हैं कि ट्रैवल करने के लिए ये टाइम ठीक नहीं है, मतलब रेनी सीज़न ठीक नहीं है, ठीक है। उसके बाद बोल रहे हैं ऑथर देखिए कि फ्लड जब होता है काफ़ी ज़्यादा रिवर पे, तब बाम्बूस के ब्रिजेस लगाए जाते हैं वहाँ पे, लेकिन जब जब तक ठंडा मौसम आता है तब तक वो भी वहाँ से ढह जाते हैं। तो फिर बोलते हैं ऑथर कि जो ब्रिजेस हैं वो हिलते रहते हैं जब भी कोई गाड़ी पास करती है, लेकिन वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग भी हैं, इतने भी मतलब वीक नहीं है कि टूट जाए। फिर देखिए यहाँ पे एक फ़नी एक स्टोरी है ऑथर की, उनकी मतलब वो बोलते हैं एक बार वो घूमने के लिए गए थे, ठीक है, घोड़े के ऊपर से, मतलब घोड़े के ऊपर बैठ के वो घूमने के लिए गए थे ब्रिजेस पे, और क्रॉस करने के बाद उन्होंने मतलब पानी की ओर जाना शुरू किया, तो पानी घुटने तक आ गया, तो फिर भी वो जाते रहे जाते रहे और एक टाइम ऐसा आया जबकि मतलब जो घोड़ा था उनका वो बिल्कुल स्लिप कर गया और वो घोड़े की पूंछ पर मतलब ऐसे पकड़ के लटकने लगे। तो फिर वो बोलते हैं कि जब वो लटकने के बाद जब वो राइट पे जाते थे तो घोड़ा लेफ़्ट में जाने लगा, फिर वो घोड़ा जब लेफ़्ट में जाता था तो वो राइट में जाने लगा, मतलब ऐसा वो जिस तरीके से जाते थे वो उस तरीके से घोड़ा नहीं जाता था, तो वो काफ़ी ज़्यादा मतलब एक कन्फ्यूजन सी हो गई थी, ठीक है। लेकिन फाइनली वो सेफली लैंड कर गए, ठीक है, रिवर के पास। फिर वो बताते हैं कि मैं तो ऐसे आ, मतलब घूमने चला गया, लेकिन यूजुअली लोग कैसे क्रॉस करते हैं, यूजुअली एक बोट होता है, ठीक है, जिसका बोट नाम है मार बोट, ठीक है। अगर आपको उसका फ़ोटो देखना है तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, ठीक है। एक तरीके का बोट होता है जो कि एक फेरी है, ठीक है। तो फेरी भी एक तरीके का बोट ही है। मैं बोल दूँ आपको कैसा है कि मतलब दो बोट मान लीजिए, दो बोट यहाँ पे है, उन दोनों को जॉइंट किया जाता है, यहाँ पे कुछ लगा के, यहाँ पे कुछ लगा के। तो आपने कभी बार मूवीज़ में भी देखी होंगी ऐसी बोट्स, ठीक है। तो वो बोट्स होती थी जो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देती थी, ठीक है, जिनसे लोग पार होते थे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे उस बोट के बारे में भी कुछ बोला है ऑथर ने कि वो बोट जो था वो मतलब काफ़ी ज़्यादा टाइम लेता था यहाँ से वहाँ जाने में, मतलब क्रॉस करने में उससे एक साइड से दूसरी साइड नदी के। तो कभी कभी क्या होता था, लोग नाव का जो होता है ना, क्या उसे पतवार बोलते हैं शायद, उससे मतलब उस पार से उस पार जाते थे। लेकिन कभी कभी करंट का एक कनेक्शन था, उससे मतलब इलेक्ट्रिसिटी से, इलेक्ट्रिसिटी की मदद से भी उस पार जाया जाता था, ठीक है। तो फॉर्चुनेटली ट्रैफिक उतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन फिर भी उस पार जाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता था, ठीक है। उसके बाद देखिए ऑथर बोलते हैं कि एक और जो मुश्किल है आसाम में कहीं भी घूमना फिरना बारिश के दिनों में, वो ये है कि बारिश की वजह से बहुत ही जल्द जो सड़क है वो डर्टी हो जाती है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा मतलब वहाँ पे बोल सकते हैं पानी जमा हो जाता है और जाने के लिए, कार से जाने के लिए कोई भी सुविधा नहीं होती, और तब तक तो जीप भी वहाँ पे नहीं आई थी, ठीक है। मतलब jeep had in yet to be invented. तो यहाँ तक हो गया हमारा। तो अब देखते हैं वंस when से लेकर एकदम आवर बोन्स तक, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ऑथर बोलते हैं कि एक बार वो अपनी फैमिली के साथ नॉर्थ बैंक घूमने के लिए निकले थे, ठीक है। तो क्योंकि मानसून का सीज़न जल्दी ख़त्म हो जाता है तो इसलिए उन्होंने अपनी छुट्टी को थोड़ा सा लंबा रखा था। तो वो बोलते हैं कि जब वो अपनी गाड़ी से निकले घूमने के लिए तो जो रोड कंडीशन थे वो इतने अच्छे नहीं थे, लेकिन इतने बुरे भी नहीं थे। तब कि जो जो रोड था वो थोड़ा सा स्लिप कर रहा था, लेकिन कैसे ना कैसे करके वो लोग एक पेडी फील्ड पर पहुँचे, जहाँ पे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इन्जॉय किया, ठीक है। काफ़ी उनको व्यू भी अच्छा लगा, उन्होंने एक अच्छा टाइम बिताया वहाँ पे, ठीक है। फिर ऑथर बोलते हैं कि जब हमने जर्नी स्टार्ट की थी तब रोड का कंडीशन जो था उतना ही बुरा था, ठीक है। जो सिग्नल थे रोड के और जो ज़ीब्रा क्रॉसिंग होते ना, मतलब कुछ भी दिखाई नहीं दे रहे थे। जो कंडीशन था ओवरऑल रोड का वो बहुत ही बुरा था। वो तो यहाँ तक आ गए थे कि कम से कम वो लोग जो कार के अंदर थे वो लोग सेफ तो थे, मतलब इतना ख़राब रोड कंडीशन था, मतलब ऊपर नीचे होता रहता है ना, टूटा फूटा जगह जो होता है। तो वो बोलते हैं कि कार में वो उनकी पत्नी, उनकी एक बेबी और उनके एक असिस्टेंट थे, ठीक है। तो कम से कम उन लोगों के जो हड्डियाँ थी, बोन्स थी, वो तो बच गई। मतलब आप सोच सकते हो उन्होंने कहाँ तक कहा है कि इतना ख़राब कंडीशन था उस रोड का, ठीक है। तो ये ने हमने देख लिया यहाँ तक। अभी देखेंगे अगला पोर्शन। तो चलिए अब देखते हैं यहाँ पे साउथ बैंक से लेकर यहाँ तक, ठीक है, ड्राई लैंड तक। तो देखिए यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं कि जो साउथ लैंड था वो काफ़ी ज़्यादा मतलब एक चीज़ के लिए उनको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, जो थी वहाँ की वुड क्वालिटी। वुड क्वालिटी का मतलब है कि जो ट्रीज़ थे, जो प्लांट्स थे, वो वहाँ के काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे। यहाँ तक उन्होंने कह दिया कि जो इंग्लिश वुडलैंड था उसके काफ़ी ज़्यादा कैरेक्टर्स यहाँ के वुड में भी थे, ठीक है। और उन्होंने बोला कि दो कंफर्टेबल बंगले थे जहाँ पे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया, ठीक है। एक तो था कुलसी, ठीक है, कुलसी नदी के पास एक्चुअली, और दूसरा था राजपड़ा, ठीक है। तो कुलसी में तो उन्होंने पूरी तरीके से इंजॉय किया, लेकिन राजपड़ा में भी इंजॉय किया। जो एक खामी थी वो थी वहाँ के बैट्स, ठीक है। बैट्स जो जो होते हैं ना चमगादड़, तो उस बंगलों के ऊपर चमगादड़ काफ़ी ज़्यादा थे और वो शोर कर रहे थे, काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड फील हुए ऑथर उसकी वजह से, ठीक है। तो एक जगह के बारे में ऑथर ने बोला है यहाँ पे कि उस बंगलों के पास एक जगह है जहाँ पे एक बार अर्थक्वेक हुई थी, ठीक है। और जो मिट्टी थी वहाँ की वो इतना ज़्यादा धंस गई थी कि वहाँ पे एक झील की तरह कुछ हो गया, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा पानी था वहाँ पे। और जो सूखे पेड़ होते हैं ना, जो टूटे फूटे पेड़ होते हैं, तो वो पेड़ वहाँ पे बहते थे, जिससे ये साबित होता था कि कहाँ कहीं मतलब किसी टाइम पे वहाँ पे मिट्टी थी, ठीक है। तो इस चीज़ के बारे में यहाँ पे ऑथर बोलते हैं, ठीक है। या ये जो होता है ना बीन ड्राई लैंड, यहाँ तक ऑथर ने ये बात बताई, ठीक है। तो अब देख लेते हैं इन स्पाइट से लेकर एकदम मतलब लास्ट तक, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ऑथर बोलते हैं कि दो एक चीज़ों को अगर छोड़ दे तो ओवरऑल राजपाड़ा जो है वो एकदम मतलब ऑसम है उनके लिए, बहुत ही अच्छा लगता है उनको, क्योंकि यहाँ पे जो है प्लांटेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। हालांकि उनका फेवरेट कुलसी रिवर ही था, लेकिन यहाँ के जो हार्वेस्ट थे या फिर जो दूसरे ट्रीज हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। उन्होंने तो पहले ही बोल दिया है कि इंग्लिश वुडलैंड की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं यहाँ पे इन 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 ट्रीज़ पे, लेकिन जो बाकी बातें उन्होंने की, रबर के बारे में उन्होंने बताया और बाकी प्लांट्स के बारे में बताया, वो भी बहुत ही मतलब बड़ी बात कह सकते हैं आप, जो कि है असम की जो ये जो ट्रीज़ हैं। तो फर्स्ट class टीक जो उन्होंने बोला वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ की क्लाइमेट जो है उसकी फ्रेंडली है, ठीक है। फर्स्ट class टीक काफ़ी अच्छी होती है यहाँ पे। और जो रबर है असम का वो फिकास इलास्टिक का है, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि हालांकि जब पारा रबर आ गई थी तो कमर्शियली वो इतना ज़्यादा यूज़फुल नहीं था, मतलब इंडियन सॉरी असम का रबर इतना ज़्यादा यूज़फुल नहीं था पारा रबर के सामने। तो पारा रबर एक ब्राज़ीलियन रबर है, ठीक है, आप देख सकते हैं डिटेल्स गूगल में। तो पारा रबर जो है वो ज़्यादा चलने लगा था, उसके साथ असम का ये जो हाँ असम का ये रबर कम्पीट नहीं कर पा रहा था, ठीक है। लेकिन फिर भी फिकास इलास्टिक का जो रबर असम के पास है तो वो फिकास इलास्टिक काफ़ी मतलब बड़ी मात्रा में यहाँ पे है, ठीक है, जिसका और भी काफ़ी सारे मतलब प्लांट्स यहाँ पे हैं। काफ़ी कुछ जो प्लांट है वो काफ़ी ज़्यादा बड़े साइज़ के ग्रो होते हैं, बड़े साइज़ के होते हैं। कुछ जो है दूसरी ट्रीज के ऊपर सहारा करके ऐसे मतलब साइड में से बड़े हो जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने कुछ एग्जाम्पल दिए हैं बस। तो यही था यार, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। हाँ, थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा ये चैप्टर क्योंकि ये कोई स्टोरी नहीं है, ये मतलब छोटे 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 पॉइंट्स की तरह है, ठीक है। डिटेल में यहाँ पे आसाम के बारे में यहाँ पे बताया गया है, आसाम की नेचुरल कुछ चीज़ों के बारे में बताया गया है इस चैप्टर में। तो इसको आप एज अ स्टोरी नहीं देख सकते, आपको हर चीज़ को पढ़ना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल कुछ प्लांट्स के नाम बताइए आप, उसके बाद ऑथर ने रबर के बारे में क्या कहा, और भी बहुत सी चीज़ें, रिवर के बारे में क्या कहा। तो बहुत सी क्वेश्चन बन सकती है यार यहाँ से। छोटे मार्क्स का क्वेश्चन, एक मार्क्स का क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा बन सकता है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा चैप्टर। अगर आपको कोई भी डाउट है तो मुझे प्लीज़ कमेंट में पूछिए, और इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो तो मैं बना ही दूंगा, आप देख लीजिएगा। Memoirs Of Chota Sahib नाम का एक प्लेलिस्ट रहेगा हमारे चैनल पे, उस पर देख सकते हैं आप। और मुझे INSTAGRAM पे फॉलो नहीं किया तो कर लेना यार। और देखिए मैं फिर से पूछ रहा हूँ, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट चैप्टर है, इसलिए अगर आपको कोई भी डाउट है तो मुझे प्लीज़ कमेंट में पूछिए। और thank you so much for watching, love you all.